हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 11 Apr से लेकर 17 Apr तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और अभी करेंटली मैं आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप पर्सनल सेशन बुक कराना चाहते हैं या फिर किसी भी रीज़न की वजह से मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप अगर व्हाट्सएप मैसेज या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि नॉर्मल कॉल हो सकता है मिस हो जाए। और देखिए, जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो सकता है क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है। लेकिन अगर आप अगेन मैं कहूँगी व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज मुझे करेंगे तो डेफिनेटली आपको जवाब मिलेगा। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विज़िट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी, शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं king of cups reverse and contemplation. और देखिए, किंग ऑफ कप्स का कार्ड टैरो में कहीं इमोशंस की बात करता है, फीलिंग्स की बात करता है, अटैचमेंट की बात करता है या फिर किसी लविंग केयरिंग इंसान की भी बात करता है। और देखिए, इस वीक आप लोगों के लिए ये कार्ड रिवर्स है, तो इन्हीं एनर्जीज़ में एक बैलेंस रहता हुआ नहीं दिख रहा है, या मैं कह सकती हूँ कि इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड कुछ इश्यूज़, कुछ मसले रह रहे हैं। और देखिए, ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए यहाँ पे थोड़ा थोड़ा डिफर कर सकता है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि किसी चीज़ को लेकर या फिर इन जनरल ही आप ओवर इमोशनल हो रहे हैं, ओवर सेंटिमेंटल हो रहे हैं, ओवर एक अटैचमेंट महसूस कर रहे हैं, या फिर कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि इन्हीं इमोशंस, इन्हीं फीलिंग्स से आप बाहर निकलना चाह रहे हैं, एक डिटैचमेंट लाना चाह रहे हैं। और अगर देखिए लविंग केयरिंग इंसान है तो इनकी एनर्जीज़ में भी एक बैलेंस रहता हुआ नहीं दिख रहा है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि बहुत लव केयर, या फिर मैं कह सकती हूँ कि जितनी लव केयर उनकी तरफ से रहती है उससे भी बहुत ज़्यादा एक अगेन लविंग केयरिंग एनर्जीज़ आपके लिए रह रही हैं, या फिर जितना एक लव केयर उनकी तरफ से रहता है उतना लव केयर इस वीक आप नहीं महसूस कर पा रहे हैं। और शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी यहाँ पे कॉन्टम्पलेशन का कार्ड कहता है कि आप एक पॉज लेना चाह रहे हैं, आप आगे बढ़ने से पहले चीज़ों के बारे में और ज़्यादा समझना चाह रहे हैं, एक ओवरव्यू लेना चाह रहे हैं और कहीं मैं कह सकती हूँ कि अगेन एक इंट्रोस्पेक्टिव मोड में आप रहते हुए दिख रहे हैं, एक डिटैचमेंट लाना चाह रहे हैं या फिर डिटैच तरीके से हर चीज़ को डील करना चाह रहे हैं। और इन द प्रोसेस हो सकता है कि कुछ लियोज़ या तो एक अकेलापन महसूस कर रहे हैं या फिर एक अकेलापन चाह रहे हैं। तो देखिए जो भी हो लियोज़, यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी कि आप इंट्रोस्पेक्टिव मोड में रहें, चीज़ों को समझें, चीज़ों के बारे में सोचें, लेकिन देखिए सोचते सोचते कहीं आप ओवर थिंकिंग ना करनी शुरू कर दें या फिर इतना डीप इन चीज़ों में ना चले जाएं कि फिर आप परेशान हों। क्योंकि देखिए मैंने हमेशा कहा है कि कोई भी चीज़ जितनी भी अच्छी हो, जब वो ज़रूरत से ज़्यादा होती है तो हमें परेशान करती है। तो फिर से देखिए आप एक इंट्रोस्पेक्टिव मोड में रहें, क्योंकि जब हम चीज़ों को अगेन मैं कहूँगी समझते हैं तो हम बेटर डिसीजंस, बेटर चॉइसेस अपने लिए ले पाते हैं। लेकिन फिर से देखिए बहुत डीप ना जाएं या फिर एक बैलेंस आप ज़रूर रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए चैरियट एंड अबंडेंस के कार्ड्स हैं। तो देखिए दोनों ही बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड्स हैं। अबंडेंस का कार्ड कहीं you know जितना आपने सोचा उससे ज़्यादा होने की या फिर उससे ज़्यादा मिलने की बात करता है, बहुत सारी चीज़ों के होने की बात करता है। और कहीं देखिए जो भी काम आप करना चाह रहे हैं, जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है, उसी से रिलेटेड कहीं बहुत एक फर्टाइल एनवायरनमेंट या फिर बहुत एक सपोर्टिव कोऑपरेटिव एनवायरनमेंट की भी बात करता है। जैसे कि होता है ना, जब भूमि उपजाऊ होती है तो हम कोई भी बीज डालते हैं, हल्का सा उसको नरिश करते हैं तो पौधा ज़रूर निकलता है और बहुत अच्छी क्वालिटी का पौधा निकलता है। तो देखिए नटशेल में ऐसी ही एनर्जीज रह रही हैं। अगेन आपके गोल, आपके मकसद के लिए एक फर्टाइल ग्राउंड आपको मिलता हुआ दिख रहा है और कहीं एक हैप्पीनेस, एक जॉय भी मन ही मन अगेन आप महसूस कर रहे हैं। और इसीलिए शायद या फिर अदरवाइज़ भी आप चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर बहुत ही कॉन्फिडेंटली, बहुत ही एश्योरिटी के साथ आगे बढ़ना चाह रहे हैं या फिर आगे बढ़ रहे हैं। एक मूवमेंट आ रही है, एक शिफ्ट आ रही है। पीछे अगर चीज़ें रुकी हुई थी, अटकी हुई थी, तो फिर से मैं कहूँगी कि चीज़ें आगे बढ़ती हुई दिख रही हैं। और कहीं देखिए इन द प्रोसेस एक सक्सेस, एक अचीवमेंट भी आपको मिलती हुई दिख रही है। कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर ट्रैवल करना चाह रहे हैं, और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि जो भी व्हीकल आप चलाते हैं उसके ऊपर थोड़ा सा फोकस कर रहे हैं।
या फिर देखिए कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि आप नया व्हीकल लेना चाह रहे हैं, या फिर जो व्हीकल आपका है उसको सेल करना चाह रहे हैं, या फिर देखिए कोई तो व्हीकल से रिलेटेड भी फोकस इस वीक रह रहा है। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए फुल मून इन एक्वेरियस का कार्ड है और ये कार्ड कहता है show the world the real you. देखिए जो भी आपका रियल सेल्फ है उसको आप लोगों को ज़रूर दिखाएं, क्योंकि देखिए मोस्ट ऑफ द टाइम्स हम सब ही अपना रियल सेल्फ नहीं दिखाते हैं, क्योंकि हमें डर होता है हमें रिजेक्शन ना मिले, हम हर्ट ना हो जाएं, कहीं you know ये ना हो कि हमें वो सक्सेस ना मिले। तो देखिए फिर से मैं कहूँगी ये कार्ड कहता है कि जो भी आपका रियल सेल्फ है वो पूरी दुनिया को आप दिखाएं। अगर आप किसी चीज़ को लेकर मन ही मन एक गुस्सा महसूस कर रहे हैं और उसको आप छुपा रहे हैं तो उसको आप ना छुपाएं, या फिर अगर एक लव, एक you know appreciation, एक फीलिंग्स, एक सेंटिमेंट्स आप महसूस कर रहे हैं तो उसको भी आप एक्सप्रेस करें। या फिर कोई टैलेंट है और आप उसको नहीं एक्सप्लोर कर रहे हैं, लोगों को नहीं दिखा रहे हैं, क्योंकि फिर से देखिए आपको लग रहा है कि पता नहीं आप दिखाएंगे तो लोग क्या कहेंगे, या फिर जो आपका डिज़ायर्ड आउटकम है आप उसको अचीव कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। तो मैं यही कहूँगी कि आप आउटकम के बारे में ना सोचें, लोगों के बारे में ना सोचें, अगेन अपने रियल सेल्फ को, टैलेंट को, फीलिंग्स को, इमोशंस को ज़रूर सबको दिखाएं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए एक्वेरियस साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ब्लू इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया।